सेट का और सभी बकरियां आ रही हैं, ठीक है ना। टोटल आज मैं आपको बता रहा हूं कि बीमार बकरी की पहचान आपको कैसे करना है। देख रहे हैं बकरियां हमारी सभी बाहर है, सुबह का समय है और सभी बकरियां बाहर घूम रही है, देख रहे हैं इधर भी है। और बीमार बकरी की पहचान आपको कैसे करना है, बहुत आसान तरीका है। सुबह का समय है, देख रहे हैं यहाँ पे हम लोगों ने हरा चारा सूखा चारा, जैसे मैं ट्रेनिंग में आपको बताता हूँ, पचास परसेंट सूखा चारा और पचास परसेंट हरा चारा हमने ऐड कर दिया है यहाँ पे। मॉर्निंग का समय है और बीमार बकरी की पहचान आपको कैसे करना है, हमने गेट खोल दिया, देख रहे हैं पंकज दिखाइए, हमने गेट खोल दिया सेट का और सभी बकरियां आ रही हैं, ठीक है ना। टोटल बकरियां आ गई और जो बकरी बीमार होगी वो नहीं खाएगी, पहला चीज जो बीमार होगी नहीं खाएगी। अब देखिए सभी आई हैं और सभी की सभी खा रही हैं यहाँ पे, आप देख रहे हैं। ब्रीडर हमारा बर्बरी का जो है वो बाहर है अभी, ठीक ना, देख रहे हैं, उसको भी अभी लाया जाएगा क्योंकि थोड़ा बदमाश है। और ब्रीडर को हमेशा बांध कर ही रखना आपको, क्योंकि बांध कर नहीं रखेंगे ब्रीडर को तो गाभिन बकरी को हिट कर देगा तो बकरी बच्चा डाल देती है, नहीं तो किसी भी बकरी को मार देगा तो नुकसान करेगा। देख रहे हैं सभी बकरियां खा रही है। देखिए सुबह का समय है और बकरियों को अगर दिखाएंगे, पंकज जी आकर दिखाइए, और बकरियां कितनी हेल्दी है, उधर भी है बकरी, उसको दिखाइए, देखिए कितना हेल्दी है। अभी सुबह कल शाम का ही खाई हुई है और पेट देख सकते हैं आप सभी का। और इधर भी देखिए, इन सभी का आप पेट देखेंगे तो फील करेंगे कि सभी हेल्दी है। उसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि सभी स्वस्थ हैं और स्वस्थ कई तरह से होना चाहिए। लीवर से मजबूत होनी चाहिए बकरी, ठीक है, साथ में उसको किसी तरह का बीमारी नहीं होना चाहिए, जो खाए वो पचे, तो यह चीज़ें मायने रखता है। तो आपने सबसे पहले सुबह में उठते ही क्या करना है, बकरी को जैसे बाहर निकाल दीजिए सेट के, जैसे हमने झाड़ू लगाकर बकरी को बाहर निकाल दिया था, कुछ नमी इसमें था वो कम हो गया। और बकरी जब बाहर से अंदर आएगी, समझिएगा, तो जो बकरी बीमार होगी वो खाएगी नहीं। आप देखेंगे कि एक भी हमारी फार्म पे ऐसी बकरी नहीं होगी जिसका मुंह बाहर होगा, सभी अपने खाने में मस्त है, ए टू जेड, इसका मतलब कोई बीमार नहीं है। अब दूसरा चीज, बकरी बीमार होगी तो जैसे मैं इसको ले लेता हूँ, इसको पकड़ते हैं, वाह, बकरी बीमार होगी तो चेहरा जब देखेंगे, देखिए इसका चेहरा कितना चमक रहा है, एक बार दिखाइए, ठीक है ना, चेहरा कितना चमक रहा है। इस बकरी को देखेंगे या फिर वो बकरी है, और बीमार होगी तो ये आंख सूज जाएगा और मुंह थोड़ा भारी भारी लगेगा इसका, ठीक है ना, मुंह जो है भारी भारी दिखेगा। दूसरे में वह कोने में खड़ा हो जाएगी, कि इधर भी जाकर साइड में किसी भी कोने में खड़ा हो जाएगी, मतलब खाने पर उसका बिल्कुल भी फोकस नहीं होगा, वो किसी न किसी कोने में खड़ा हो जाएगी, सुस्त रहेगी। नहीं तो इस समय जो ठंडी का मौसम चल रहा है, बाहर हो जाकर धूप में बैठेगी। आप देखेंगे कि एक भी बकरी हमारी बाहर नहीं बैठी है। क्यों नहीं बैठी? क्योंकि उसको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना, उसको कोई दिक्कत। कोई बकरी बीमार हुई ठंडी के मौसम में, एक और है कि कोई बकरी बीमार है, आपकी सर्दी जुकाम बुखार कोई भी समस्या है, तो पहला काम करेगी धूप में जाकर बैठेगी। और कोई बकरी बहुत ज्यादा धूप में बैठी है ठंडी के मौसम में, इसका मतलब उसको पीपीआर या सर्दी जुकाम बुखार कोई भी समस्या है।
नाक से पानी आ रहा है, कम खा रही है, नहीं खा रही है। एक चीज़ और देखा जाता है, जैसे मैं बता दूं, बकरी जैसे है आपके, मैं यहाँ दिखाइए, यहाँ लाइए मोबाइल, ऊपर से दिखाइए इस बकरी को। देखिए बकरी का पेट फूल गया है तो यह वाला कोल जो है बायां साइड का, या तो दाहिना साइड हो गया जिधर बच्चा रहता है, यह जो कोल है यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये वाला कोल खाली दिख रहा है, इधर दिखाइए साइड से। ये जब पेट फूलेगा तो यह बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा दिखेगा। यहाँ ये जो है ना ऊपर वाली रीढ़ के ऐसे हो जाएगा। तो पेट फूलने कंडीशन में यह बढ़ जाता है। दूसरा चीज, अगर बकरी के पेट में दर्द है तो बार बार अगर कोई बकरी पेशाब कर रही है, उठ बैठ कर रही है, चिल्ला रही है, भाग रही है, लेट रही है या गिर रही है, उठ रही है, तो ऐसे कंडीशन में उसको पेट दर्द की समस्या है। तो सारा चीज मैंने ट्रेनिंग में आपको कवर किया है कि कौन कौन सा दवा देना है और लक्षण बताए। तो आज मैं ओवरऑल बता रहा हूँ। और खिलाने का जो है, आप अच्छी ग्रोथ के लिए आधा सूखा चारा, आधा जो है आपका हरा चारा होना चाहिए। साथ में 100 से 150 ग्राम या 200 ग्राम भी दाना अवेलेबल हो तो आप दाना की व्यवस्था करें। देखिए यह स्टाल फिट की बकरी का थन है, देख सकते हैं आप। देखिए अभी यह बकरी रिसेंट में बच्चा देने वाली है, तो स्टाल फिट पे बकरियां थन करती हैं, लेकिन उसका डाइट प्लान जो होना चाहिए वो अच्छा होना चाहिए। एक बकरी वहां भी बांधी गई, देखिए उसका भी थन जो है बहुत अच्छा है, क्वालिटी में देखेंगे तो शायद पंकज जी फोकस कर पाए। देखिए उसका भी थन आप देखेंगे तो बहुत अच्छा है। तो खान पान अगर मेंटेन रखते हैं तो बकरी जो है अच्छी थन में आएगी और बीमार नहीं पड़ेगी। बीमार ना पड़े इसके लिए हल्दी आपको खिलाना है, उसके लिए मैंने वीडियो डाला हुआ भी है और इस साल भी डाल दूंगा। और साथ में कवर करके रखना, देखिए आप बाहर से तो पूरा ठंडे में आप कवर बनाए रखें कि बकरी की बॉडी में गर्मी बनी रहे। बकरी को ठंडा लगा या बारिश में भीग गई तो बीमार हो जाएगी। दो चीज से आपको हमेशा बचा के रखना है। ओके, धन्यवाद।